अरे दिल गाफिल गफलत मत कर एक दिन जम तेरे आविगार अरे दिल गाफिल गफलत मत कर एक दिन जम तेरे आविगार सोदा करन को या जगाया कुझिलाया भूल गवाया अब मैं अपनी आत्म से पूछता हूं क्या यम सजमुच आता है मैं आप लोगों को सज्थन केना चाहता है जो मेरी जूटी है मैंने अपने आपको इस संसार में सज्थन सज्थनु वक्ष कहा है क्ताबहों में लिखाया पूछी के लिए कहताほ क्या मैं अपनी हाथ में से पुछेंग हाकें लेखताँ क्या यम पूर आता है जो मैंने समझाए यम को वो कहता हूं कोई बाहर यम नहीं आता मस्धे वकट कोई बाहर से यम नहीं आता है यम कहते हैं खर्द करने को इनसान के अंतर जिस किसम के ख्यालात विश्वास श्रद्दा या कर्म उसने किये हुए होते हैं जिस तना राद के वकत तुम जिस किसम के तुमारे संसकार होते हैं तुम सुपना देखते हो इसी तना मरते हैं वकत जिस किसम के ख्याला इंसान के होते हैं उसके सामने शकने बना कियाते हैं अब इसका थबूत मेरे पास थबूत यह है कि लोग मरते हैं वो कहते हैं बाबा आया और कोड़ा ले आया पार्की ले आया हवाई जाज ले आया यह ले ले आया और मैं नहीं जाता है मुझे कोई पता नहीं होता है इस एक ख्याल ने मुझे को यह यकीन दिया कि जो उसके अंतिर वक्रीशन मरते समय परगठ हुआ वो यह वक्रीशन तो था नहीं ना बाबा सामन सिंह था ना राम था ना कृषन था ना देवी वो जिस किसम का उसका विश्वात था श्रदा था वो आया अब एक आपको सची बात बताता हूं एक सूबेदार हजारी सिंह है सूबेदार मिजर वो सुपाही था उस वक्र से वो मुझे मानता है बड़ी-बड़ी किरमाते हैं उसके हिस्से में आई और मुझे कोई पता है तो वो यह समझता था कि मैं उसकी मदद करता हूं आप समझें ना एक तवा क्वाट्र मास्टर था उसका कोट मार्शल हुआ तो मेरा रूप उसके अंदर पड़ चुआ तो मेरे रूप ने का तेरा कोट मार्शल नहीं कुछ कर सकता उसने मेर्जे क करने वाला उसको किह दिया बापप मुझे कहे, तो मेरे कोट भाशल नहीं कर सकता मोक्ति समझे तो इसका नमाग कर सकता तो जिस एक काखत की इस्वे बना पर उसका कोट मार्शल होना था वो काखत हkien नही नहीं मिला उसका ऐसा बिश्वास था, वो अमरसर में गया मैं, वो अमरसर में आया मेरे पास, उसने अपना एक वाक्या सुनाया, कि उसके चाचे के गुदयकों में फोरा था, गाउ में, तक्रीब बहुत थी, जाक्टर को बिलाया, उसने का आपाई, मैं आपरशन कर देता हूं, अगर यह मर गया तो मैं जबेवारी नहीं रेता, उनने का तुम आपरशन कर ले, उसने उसका आपरशन कर दिया, वो दो कंट जातिसे को होश आई, तो हजारी सिंग को कहता है, हजारी सिंग, तेरा मुझ पर बड़ा आइसान है, उनने का क्या आइसान मैंने किया, उनने का, दो आदमी आए, मेरी रूप को अपने हाथ में रखके आसमां पर उड़ गे, आगे एक जगा बहुत से रूम में पड़ी थ वहां उसने उनको रख दिया। एक आउरत काले लंकी इसनी जबान उसकी आग निकलती थी वह नुह को खाती जाती थी। मैं डरा, मैंने उनको का पर मैं इसने खातो लेना है मुझे एक आदमी से मिला दो। मैंने किस को खाती हें मात। हाधी ।जो कि भी शादरे हिएंग twee किता हैं । मैं अप नोगों को सत्फंग दे रहा हं। को 90 सार कुब हैं, मेरी उमर पर का ख्यार करते हुए मेरी बात को थ्यान से सुन, को बुद्ध साथ हा तो उसने कहा तो आप आगे। पाबे नुकाओ, वो जांदा थी मेरा प्रेमी है। बाबे नुकाओ, मैंनो उत्य बचा देवे। वो कहना हजारे सिंह तू चरोगा तू चरोगा मैं आगी। वो कहना मैं उसनु पकर यह उसनु रूर्नु उसनु किया जा अपने खारणू। तो उसमु क्याभी तू उने खा सकती है, मैं उसमु कुछा। मैं कहीं हाजारे सिंग, तू गै क्या तैनुपता है। मैं कहा है बेवखूर्फ जिसना तू नही उससे अंधर गया, इसना मैं तेरे आंधर नहीं जाना। उसे में समझाया, उसका अग्यान नहीं जाता था, मैंने का जिस तना तुम उसके अंतर नहीं गया, इस तना से मैं में नहीं गया, सुनके वो तुम्हारे साथ प्रेम करता था, उसको पता था, कि मेरी सिफस उसके सामने की हुई थी, और जो उसके गंदे करम से सुना हुआ थ उसने उसको बतादिया, उसने उसके सामने उसके सामने उसके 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 उस और कभील चैहा एक दन تुन्य चले जाना बंदे तन यम्राज किलेकी कुछिए उगलाय है यम्राज नियन नही रहा है की ब막ता है मैंने जानगा मैं यम्राज किसंु भी मुलिष है मन ही यम्राज प्वादा मन ही तह म्राज है अगर तुर्णे कम नेक बंदे हो तुसी, तुर्णे क्रिष्य थे विश्वास है, देवी आ गई, गुलु आ गया, राम आ गया, कृष्यन आ गया, तुसी यमराज को बढ़ जाओगे। ग्रामराज करनें वो ख्यालाब जो तुम् highlighting तुम्हारे लिए तुम्हारीसमें। ग्रू का भगत, रामा का भगत, कृषन का भगत, देवी का भगत कि उति ह्यां। उस व नर्ख में नहीं जा सकतरं। बहानी में लिखा है बुरे से बुरा भगत भी जुछ भगत नरख नहीं जा सकता. क्यूंकि जब वो मरेगा, मरने लगेगा, उसका विश्वास होगा. या देवी पर या किसी पर वो जिस पर उसका विश्वास है, उसका रूप उसके सामने आएगा। तुमके उसका रूप उसके सामने आएगा, वो जो अनेक परकार के खियालात उसके गंदे मंदें वो नहीं आएगे, तो इस यमराज से कौन बचाता है? गुरु की भग्जी, संतमत के मताबक. इस यमराज से हिंजों के मताबक कौन बचाता है? जिसका तुम इश्च तारी की अगर तुम देगी, उसका फग्रत उ तुम को बचाएगी जमराज से? अगर किष्ञ के पग्रत ऋ जमराज से अगर किष्ञ के पगàiट ऊके कंद ऋ लूप और इसका थियुद तुमको बचाएगा जमराज से? अगर किषिण की ediyor कि तुम्हारा जो ख्याल है वो अनेकं के ख आपको समझाने में कोई कसर छोड़ी नहीं, इस वासे मैं कहा करता हूं कि एक के होके रहो, एक के होके रहो, एक का इश्क रखो, एक रूप उसका बनाओ, उसका कोई रूप नहीं, सब रूप उसके हैं, नहीं रूप कोई हैं, सब रूप तेरे, तेरी हैं सब परजा और भूप तेरे, धरा संत अबतार जग को चिताया, दुखी जीव को अपने जगाया, गुलु का काम किताना है, किताना मैंने किसी को सची बात बता के उसको खबरदार कर देना, आप समझे मेरी बात को परवसकर सब कुछए को, कर दिल गाफिल, गफलत मत कर, एक दिन जम तेरे आवगा, करदा छेत कर भाई, आगे, सौधाकरन को या जग आया, पुझी लाया, भूल गवाया, अब मैं अपनी आत्म से बुझताम, तुम अपनी आत्म से बुझो, तुम को पता है, तुम क्या सौधा करने आईजी? हम जब माँ की पेच में आते हैं, हम क्या चाहते हैं? बच्चा जब पेच में आ जाता है, तो वो क्या चाहता है? जब उसके हाँ पाउं बन जाते हैं, वो अपनी क्या से बंदिश से निकलना चाहता है बच्चा माँ के पेच में है, जब वो नौ मीन का हो जाएगा, कोई आवरत की ताकत नहीं है, कहें कि बच्चे को बार ना निकाले वो जो उसके अंदिर में है, वो उस अपनी जो कैद में है, उससे निकलना चाहता है, आजादी चाहता है वगर हम क्या करते हैं, अगर उस कैद से बचे, माँ की पेच की कैद से यह सुभावक गुन है, तो फिर हमने क्या किया? अरुद की कैद में आगे, बच्चे की कैद में आगे, दौर्द की कैद में आगे, तर्म की कैद में आगे, गुलु की कैद में आगे, राम की कैद में आगे, हिस्र की कैद में आगे, राइशुर की कैद में आगे, परमात्मा की कैद में आगे, नहीं समझ में हैं, गुलु किसी बंदन दे शुड़ा देता है, अब आप समझगे मेरी बात को, स्वामी जी की मानी है, बंदे तुम गहरे बंदन आन, एक बंदन तो पढ़ा देह का दूजर तेरिया जान, तीसरा बंदन हट हवेली चौथा नाती जान, नाती के फिर नाती होवे फिर कहु काउन छेकान समझे मेरा मतल नहीं, एक रड़ दोजर तेनल रशरी, गहरे खूटे गहरे नदान, मरे बंदन छूटो नहीं, जीते जी तुम सुन अनकान, समझे ने, राला स्वामी कहक बजाई, तुम हो सबसे बड़े बईमान, ये रवस है उनके, तो हम किस लिए आए से, हम क्या चाहत हैं, बंदन से निरबंध होना, तो बंदन एक किसम का कोई नहीं, महां के पेश में बंदन था, जीव चाहता है था, मैं उस कैद से निकिलू, मगर हम एक कैद से निकल के, दूसरे नेक कैदों में आ जाते हैं, अच्छा, किसी ने दुनिया छोड़ दी, वो गुरू बन गय पुत्रों का बंदन च्छेलों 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 का बंदन बंद्रों को छुडाने के लिए, कौन आता है संत के बात? मैं आया तुमाजे वहाँ, किसी अपना दुखना रहा, मेरा पुत्र शिराप पिंदा है, किसी ने क्या मेरा खसम मेन उतंग करता है, कोई केंदा मेरे कोई पैसा है नहीं, कोई केंदा मेरे पढ़ाना दुश्मनी है, कोई केंदा मेन अफनाना है, कोई केंदा मेन अफनाना है, यह जो कुछ तुमारे साथ होता है, किसी को पती अच्छा मेर जाता है, किसी को लड़की बदमास हो जाती है, किसी का लड़का बदमास हो जाता है, किसी का कुछ हो जाता है, वो है क्या? वो हमारे पिछले जनम के कर्मों का संसकार है. बंदर में फशे हुए थे वो ही बंदर हमारे सामने है, इस वास्ते संतों के महरग में पहरे बहुते बंदरों को छुडाने के लिए एक बंदर करो, किसका? गुरू का. और वो भी किस गुरू का जो खुद निरबंध है? यहां तो जिपन एक पत्र उठाओ, दो से गुरू नहीं करता है. तो समझ के मेरी बात को कि नहीं? बंदे को बंधा मेरे छूटे काउन उपाएं, कर बंदर निरबंध कर संगत निरबंध की पल में छुडाएं. समझ के मेरी बात को, यह मैं बात साथ रहने क्यों करता हूं? मैं एक जबवारी महसूस करता हूं. अब वही हरी सिंग, सुबेदार, जब तक उसको यह मैंने राज उसकी समझ में नहीं आया, वो समझता था मैं उसकी मदद करता हूं. वो समझता था कि मैं उसकी मदद करता हूं. एह मेरी बेटियों, एह मेरे भाईयों, एह मेरे मिलने वालों, मैं तुम लोगों को बिलकुल थोखा नहीं देता. यह हारी सिंग के साथ कई वाक्यात गुजरें, एक वाक्यात यह गुजरा कि यह जा रहा था मदरास से आगे कहीं, चिप पर पीछे फैमिली से आगे एक ट्रक था, तो यह मुझे कहता है, आप पर जो आपने कहा खत्रा है, मैं तुम को बचा लूँगा। पिछे से दिखा इसने जो ड्रावर आ रहा था, वो ड्रावर पिछे आउरते बैटी हुझे मुल मुल के आउरतें को तरु देखता था, तो इसको घुसा आता था, इतफाक से इसकी अपनी कार थी यह दो पर देखा के नीचे की चिर में देगे, इसके नीचे इसका इसनी कार ने मिली ए वरोने इनको उठाया, इसको उठाकिया, हस्पता देगए, रात के बारा बजे रात को बाबा तू आया, मुझे दबाया, ये किया, वो किया, वो किया, मुझे कुछ हराम आया, तो फिर आपने का, अब मैं जाता हूँ, ये दूसरे वाक्ति के जाग पड़ेंगे, अब तो ठीक हो जाएगा, फिर वो कायता है, इसकी आउलद में बक्तिरी थी, मेरी प्रेमन थी, वो तीसी मंदर पर बैठी हुई थी, तो फोटो में रखी हुई, आगे उसके फूल रखे हुए, सवार रखा हुए, मत्हा देखे, मेरा पती रादी हो जाए, मेरा पती को कुछ ना हो, उसने कहा, उसकी आउलद ने देखा, कि मैं वो जो ऊपर का रोशन दान, उसमें से उतर के उसके पास आय मन था, आपना ही उसको अपना मन था, तो जब से मैं ऐसको यह बताए उसके चाचे की, अब आज छे सार होगे खि थी सार में उसे वृट्चि नहीं लिखी, शे साल में उसने किछी नहीं मज़ को लिखी तब इतो मैं करता हूँ कि अगर मैं पर्दा रखता तो आज मैं क्रोर रुपया का मालिक होता जिसना मर्दी चाहे रुपया कहा जाता यह समझ मेरे बात आपको आती है कर नहीं आती है हमको तुमको जो कुछ इस दुनिया में मिलता है यह हमारा अपना ही करम है मैंने समको बोला किसी के लड़का नलाइक है किसी की लड़की की नलाइक है किसी की आउरत बदमाश है कोई आदमी खराब है किसी को काटा पढ़ गया यह है क्या? यह हमारा अपना ही कर्म है, जैसा कर्म जो जो करेगा तू अंत में फोगना पड़ना, ए स्वामी जी की बानी है, कर्म जो जो करेगा तू अंत में फोगना पड़ना, मैंने संतन साग्मों को देखा, इनको भी तखीश में हुझ, नहीं समझ में आती है, आपने मुझे बिलाय मैं आ गया, मैं अपनी एक फर्द समझता हूँ, जहां गया, टाइसो लाइलर, तीन्सो लाइलर तो इन्हों न दिये, क्रिश्वर नाथ ने, टाइसो न पजास ने ने, आप लोगों दस पंदरा, पंदरा बीश पीश रुपह दिये, आप लोगों ने दिये, मैं अपनी आत् मैं पैसा खा जाओं, तूंकि आप लोग अज्यानी हैं, आपको अंधेरे में रखकर, कि हाँ मैं गया थै, तुमारे अंधेर, यह हो गया, यह हो गया, अगर ऐसी बातें बतागिर, मैं आप से पैसा रखकर आप खा जाओं, मैं मुझ नहीं हूँ, मैं पतेत हूँ, होको मै शिष को ऐसा चाहिए गुरू को सब कुछ दे, और गुरू को ऐसा चाहिए शिष का कश्म न दे, आप समझगे मेरी बात को, मैं हूँ वकत का संसत्गुरू अवतार हूँ, आया ही इसी वाश्ते हूं, मेरे ग्रह ऐसी हैं, मेरे हाथ की रखी रहे ऐसी हैं, मेरे ग्रह ऐसी हैं, दाता ने मेरे मत आरफ बहुत कुछ रिखा, जो सी भी जे कहते हैं, और मेरे दोमे हुकम है तालिम को बदर जाना, क्यों? तू तो वाया नर जही में तर वकीर का पहिसा दुखी जीव को अंग लगा कर ले जा गुरू के देशा तीन ताप से जीव दुखी है निबर अबर अग्यान अब अगर कोई शख्स हमेशा के लिए इस संसार से बतना चाहता है मुझको ये कहते हैं आण पन्रत जी आप हमको अभ्यास के मतलुख बताईगे आप समझते मीशी बात को आज आज आप अभ्यास के मतलुख कहता हूँ कबीर स्थाम का दूसरा शब सुन पढ़ो कर नेनक दीदार महल में प्यारा है प्यारा है पढ़ो यह जो अभ्यास है, यह शर्मा साइब किसको मिलता है, सूओ, कबीर क्या कहता है, पढ़ो. करने नूदी दार महल में प्यारा है, करने नूदी दार महल में प्यारा है, कामक्रोद मदलोब बिसारो, सील संतोख से मासत धारो, मद मां समित्यात अजडारो, हो ग्यान घोडे असवार भर्म से न्यारा है, जब तक ये शर्तें कोई पूरे नहीं करता, तुम लाग सुवा से शाम तक अभ्यात करते रहो, कहां जाओ में? तुम भी शुकायत करती थी ना, रात तुम ही हमारे घर में गया, हमें वक्त नहीं मिर्दा, हमारा अभ्यात नहीं बनता, अरे बने कहां से? अभ्यात किस काम, कैसे बने तुमारा? अभ्यात के बनने की शर्तें हैं, बढ़ो क्या शर्तें? काम क्लोध मद लोब बिसारो, सील स्थोख से मासत धारो, मद मास मित्या तजडारो, हो ग्यान घुडे असवार भरम से न्यारा है मैं आपको बोला कि मैं नाम लिया, उनीसो सोला तक ना मेरे अंदर प्रकाश खुला और ना खुला शब्द, सवाय रोने के या प्रार्थना करने के गुरू के अगे अपने अंतर में और मुझे कुछ नहीं मिला, कुम नहीं मिला, क्यों कि मेरा तेरा बरस की उमर में तो तो जब बारा साल बसरे बगदाद में जाया गया, वहां आरथ पास नहीं थी, मन से और शीर से पिवित्तर रहा, यहां तक ड़ता था कि माने बारा साल में बगदाद शहर नहीं गया, और बसरा शहर नहीं देखा, क्यों? जुमानी की उमर थी, वहां सुंदरता आई बहु तुम समझते मेरी बात को नहीं, तुम जरता था कि कहीं मेरा मन न फिसल जाए, जब सट्वंगी लोग जाते, तो दो कठे जाते, वह दो ताके वह नहीं, क्या नहीं है, यह दो कठे जाएं, मतार सावधा लियाते थी, तो उस बारा साल में जो मैं वहां रहा, मेरा सारा जो तो मैं आवलाद के लिए आउरत के पाँ जाता फिर तो कोई पाप नहीं था, तुम समझता ना, बानी बाजे वकत रोचिक होती है, दुनिया में किसी शख्स ने ना काम को मारा ना करोज को मारा ना, लोग को मारा ना, मो को मारा ना, हंकार को मारा, यह सब जो कुछ है अतरा उठता है? हजो चीक बानी है, जिसका काम बिल्कुल मर गई हो तो हीजरा हो गया ते हम तारी बजाना जानता है, वो कहा जानता है जिसमें क्लोध नहीं हा, जो उप्धेंग, तो ठोकर मालेंगा तुम्हारे अंदर लोग नहीं है तुम रोटी नहीं कमा सकते हैं आनस मीन से, तुम खाओगे कहा से तुम्हारे अंदर मोड नहीं है, तुम्हारे बच्चे नहीं कमा सकते इसका ये मतलब है कि बेफाइदा और नाजाल ना काम भूगा जाए, ना नाजाल लोग किया जाए, ना बेफाइदा किसी के साथ चगड़ा किया जाए मैं समझ मन्तियारा कि समझ भूगा है। मैं समझ में रियूठी सिजाता ये उने काताता तारीम बतलठाना, मुझे नहीं क्या करना हूँ। मैंने झेखा कि इनमा हात्माओं का खलूग नहीं है तु मेरी बात को सोच नगै मैं थे मैंने क्या अपकीता को अजूर बाबास सामण साम जब स्रशंग रवन करते और इनको सोठी 마र देटेंजें थे ॉपकस उन्होंने डेरा बनाया, अपने पोत्रे को देके क्या उन्हें आप बच्नों से मोह नहीं थे उनको छोड़ो, राय राय स्वामी जयार बताते खुद थे, जब छोड़ा छोड़ने लगे, कहते हैं, मैं साथ लोग जा रहा हूँ, राय साथ चेलों को बना रहा हूँ, जिसना से मुझे पूछते थे, जिसना मेरी आरुद को पूछना, क्या उन्होंने आरुद का ख्याल नहीं किया, तुम कहोंगे वह गलतीबर, नहीं, दुनिया में रहते हुए, काम भी रहे, करोद भी रहे, लोब भी रहे, मौ भी रहे, हंकार भी रहे, मगर नाजाज ना हो मेरी पाप को आपने समझाए न, मैं क्या तारीम देना चाहता हूँ, मैं ये तारीम नहीं देता, तुम, ग्रस्थियो, मैं तुम को कहता हूँ, हम गुरूं के आगे मत लिटो, तुम ने मेरा क्या देखा, मैं चोर हूँ, कर डाकू हूँ, मैं क्यों आया हूँ, आप क्या जानते हैं, आपने मेरा क्या देखा, जिसका रूप तुमारे अंदर परगज होता है, वो संत नहीं है, तुम अपने आपको देखो, रात को शुपने में तुमारी आउरत तुमारे सामने आ जाती है, सुपने में तुमारे अंदर गई थी, तुमारा लड़का सुपने में तुमारे अंदर आ जाता है, सुपने में तुमारा लड़का सुपने में आ जाता है, सुपने में तुमारा लड़का सुपने में आ जाता है, तुमारा लड़का सुपने में आ जाता है, सुपने में जो बात अच्छी लगती है उसको कबूल करो, जो बात अच्छी लगती है उसको कबूल करो, बाकि रहा ये देना लेना। तुम जिस शर्दा से किसी बदमाश को भी दे दो, वो खाय शरा भी पी दे, चुनके तुमने अपनी तरफ से नेख नीटिस दिया है, तुमको उसका फ़र मिल जाएगा। अब मेरे भाब को आपने समझा मैंने क्या कहा है आपको। तो शर्द पहले क्या है, ये चीजें छोड़ी पढ़ेंगी, इसके मैंने ये नहीं कि आउरतों को जवाब दे दो, इसके मैंने ये नहीं कि पुच्छों से मौह न करो, सिरफ उन में फथो नहीं। आप समझगे मेरी बात क्यों कि नहीं, आउरत आउरत की जगा, भाई भाई की जगा, मां मां की जगा, बाप बाप की जगा, अपना धर्म पालो। कबीर ने सब का है, दया धार धर्म को पाले, जग से रहे उदासी, सत नाम ताही को मेरे कहे कबीर अबनाशी, सहे को शब्द बात को त्यागे छोड़े मान को माना, सत नाम ताही को मेरे कहे कबीर सुदाना। तो यह है गरस्टियों के लिए, अब समझे मेरे बात को, जब तक यह शर्ते किसी की पूले नहीं हुई, तो मैं अबयास नहीं बनता था। बसने बगदाद में बना, उस वकर दी मेरी फोटो देखो तुम, लोग खिक देखके मंदर में लगें के देखके आइदान हो जा जा जा। जब मैं कार्में फसा, जो तो मैं आवरत के पास सिर्फ अपने संतान के लिए जाता कोई पाप नहीं। संतान नहीं है, इस तरी पुरुष मेर खाते हैं संतान के लिए, तो कोई पाप नहीं। अब अगर मुझसे पूछा जाए, सत्री बात कहूं, दुनिया मायने को अचार नहीं। अगरतिया मायने में कहा नहीं। संतान को जो संतान के खियासे नहीं पैदा करते हैं, वो पापी हैं। हमने शराप पी हुई हैं, मस्ची में आई हुए हैं, बच्चा पेश में आ जाता है। क्या पता है कि वो बच्चा जाकू बनेगा, चोल बनेगा, कि कैंचर से मरेगा, कि टी-बी से मरेगा या उसको क्या होगा। हम जो बैसी आवराट पढ़ा करते हैं, क्या हम समझदार हैं, क्या हम जिम्मेवार नहीं हैं। इन्हा अम्रीका में ग्या है किम आरिकेण उन्होने स्टा थिस्टिक लिये है स्टाथिस्तिक यांचोव न, यानि ow हिंदी में क्या बोलते हैं उसको संक्या जिस है संक्या थिया कि जितने आर्मी adopted पाज़ा ब्गक्ले गई याने को休 hammy उनकी माउं से पूछा गया, तुम ने इसको पैदा किया, उग कहने हमने पैदाने किया जबरज़स्ती हागि हमारे पेच में, यह उन्होंने स्ट्रिस्टिस्टिक लिए हैं, अमरीका वालों ने, एक अमेरिकन ने मुझे, मैं वहां लेक्र दे रहा था, तो उसे मुझे कहा क अगर हमारी अवराद आज नालाइक है, तो मैं यह कहूँगा कि हम नालाइक हैं, मैंने एक लड़का सिर्फ इस ख्याल से पैदा किया, मुझे आज दिन तक अवराद की ख्याल से पैदा किया, मुझे आज दिन तक यह मौक्या नहीं आया, कि मैं उसको थपड क्या मारना उ आफ 18 सार का है, कभी मेरे सामने नहीं हुआ। बात करती हैं, मेरे सामने से आँख मेलाकर बात नहींदा सिरनीवा करता है। आप समझ रही हूं? एक लड़की नड़की मेरे पएले पादे हुए। मैं मभवी दुन्या का अथमी था, तो मैंने दाता को भी लिखा, मैंने काओ मेरे ऐसे अव्लादों जो न गॉदी हो न लुबी हो न मुफी हो न माई, जैसे ऐसी कताबों में लिखा हुए ऐसे बाते हम सोना करते थी, उसी जो से कहने के जर्की हुई। खामदी ने उसको बसाया नहीं, नीम उनमत है, पाई जाता है सुर्तों, ये कपड़ी ले ले, पैसे ले, मेरे पास बसे रहे ने पातम मैंनी ले ले, मौ कर ये हार है, उसकी मा मर गई, जब अपना खून का आदमी आता, अपना खून का आदमी, ब्रादरी का खून का था, तब तो वो शापर में खड़ी हो जाती, अगर कोई दूसरा आदमी आता हो और शापर करे, मैंने पूसिया, सुर्तों क्यों नहीं तो जानी, रह, अब अब मेरी बात को समझे आदे को, देखो, मैं ये पाशन अपनी घर का मुह कारा करके, तुम लोगों को देना चाहता हूं, मेरी एक लड़की है, ब्लाग डिवेलप्मेंट अभी सर्की आवरत है, पड़ी लिखी है, स्कूल में मास्टर भी रही है, जब माँ उसे कोई बात कहती, तो वो उसको जवाब देती, उसको अपोद कर जाती, तो मेरी आउरत ने करी दवा मुझ को कहा, कि तुम लोगों को उपदेश करते, लड़की को उपदेश नहीं करते, वो लड़की मेरे पास आई, एही दना मैंने का बेटी, मा शग़कायत करती है, क्या हो गया तुमको, वो रो पढ़ी, कैhini, Пिता जी, कभी मेरी को शग़कायत सुनी, मैंने कैई, नहीं सुनी, कैनी, जी, पता नहीं में क्या हो जानाई, मा को जहां थिया, मेरी मुझ कोज निकर RIए जानाई, अब वो प्रू एजर करत ना मैं चाहता था और आज ना मेरी आज़त चाहती थी मैं कामी हुआ आज खंटा तक मैं अपने मन के साथ लड़ता रहा आखर मन ने मुझे काबू कर लिया लड़की पेट में आगई मुझे याद है पहले दो मिने मेरी आज़त ने दुआई खाई कि अभाशन हो जा हुआ नहीं अब जिस बच्चे को मां वेलकम नहीं करती तुम कैसे उमायद कर सकती हो कि वो बच्चा तुमारी ताबैदारी करेगा यह है जो मैं तारिम दे चाहता हम दुनियं को जिसके लिए मैं इस दुनियं में आया हूँ आज़ लेकर काश जितरे गुण है जितने मदभ हैं अगर यह जीवाँ को सचाई की तारिम देने तो इनकी जिंदिया बदल जाती यह लोग तो सिर्फ नाम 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 का अथकारी है कौन? नाम का अथकारी है कौन? मुझे बताओ तो सही. यह तो दुनिया में एक या बीज डाल दिया गया. बचलो किसी मत किसी आपने बुलाया मुछ भी सर्संग कराने के दिये कहा. अब मैं अपनी आत्मा को साफ रखके सस्तंग करा जाना चाहता हूं, आपकी मर्जी हो, सुना हो सुना में तो चले जाओ, आपका जी चाहिए उस पर अमर करो, आपका जी चाहिए उस पर अमर ना करो, आपका जी चाहिए उस पर अमर ना करो, आपका जी चाहिए मेरी को कताब आपको जी चाहता है चार पैसे मंदर में भेजो, आपको जी चाहता मत भेजो. आप समझे ले मेरी बात को मैंने कहा, तो काम करो दिलो मूद, अगर तुम करो छोड़ोगे जाओगे कहा. आप समझे मेरी बात को कि नहीं, इसका यसा योग बिवहार करना सीखो. हमेशा मेरे पास, अब देखो, एक शक्त है, उसके पास चार बच्चे हैं, चार बच्चे रखने के बाद भी भोग करता रहता है, वो मुझरम है. आउरतें सिर्फ अवरात पादा करने के लिए हैं, ना कि विश्या कमाने के लिए हैं. तुम देखो, कोई जानوर ऐसा नहीं, जो वकत के पैले न मादा नर को निजीक आने देखता है, और नर मादा को निजीक जाता है, मगर एक इनसान है, जो ना सुबा देखता है, ना शाम देखता है, ना दिन देखता है, ना राद देखता है, और फिर यह उमयर करता है, कि मेरा अभियास बन जाए। अभियास के जो बनेगा। आगे परो। धोती नेती वस्ती पाओ, आसन पदम जुगद से लाओ, कुम्भक कर रेचक करवाओ, पहले मूल सुधार कार्ज हो सारा है। मूल अभियास का क्या है, काम, क्रोध, लूब, मौ, हंकार को तुम्हारे काबू में रहे। जरूर से वकत काम की भी जरूरत है, जरूर से वकत क्रोफ की भी जरूरत है, जरूर से वकत लूम की भी जरूरत है, जरूर से वकत मुझ की भी जरूरत है, मगर इनमें फसो नहीं, और फिर ज्ञान की कोले पर अस्वार हो जाओ, यह तो कबीर को पता होगा, काउन सा ज्ञान वो दुनिया को देता है, मैं नहीं जानता है, मुझे नहीं पता है, जो ग्यान मैं शीखा वो बताता हूं, जब से मुझे ये पता लगा, तो मैं किसी के अंदर नहीं जाता हूं। तो जो कुछ भी मेरे अंदर में संकल्प उड़ते हैं, विचार उड़ते हैं, पाव उड़ते हैं, मैं जानता हूं कि उनमें असरियत नहीं है, ये सिर्फ suggestion and impression है। कभी जब मैं इस ग्यान को भूल जाता हूं, तो मैं महीं पत जाता हूं। मैं ग्यान खोड़े असवार ये समझता हूं। कि जब से मुझे ये पता रगा, आगे अभ्यास मेरा बनता भी था, फिर गिरता भी था, बनता भी था, गिरता भी था, अब मैं गिरता नहीं। जागरत में। क्यों नहीं गिरता हूं। मैं मन के अंदे जो संकल्ब उचता है किसी वकत, उसको मैं समझता हूँ, यह नहीं माया है, नहीं समझ में आती है, मैं इसको ग्यान समझता हूँ, काश अगर कभी होता, तो मैं उसको पूछता, पर तुम बता, तेरा ग्यान क्या है, मुझे नहीं पता, जो जिस ग्यान ने तो उस मंदर तक पुछाया, गो उस मंदर तक मैं ठैर नहीं सकता, अभी तक, मगर बात मैंने सचाई बता दी, इस वास्ते, नौ जवान आदम मेरे पास आते हैं, अभयासी, मर्द आते हैं, मैं उनको कहा करता हूँ, लिव अरदी डिजार आफ यूर वाईस, अगर आउर्टी आती हैं, उनको कहता हूँ, लिव अरदी डिजार आफ यूर हजबन, तुमकर तुमकर तुम्हारी अपनी इच्छा नहीं है, तुमकर उसकी दम्हें कोई पाप नहीं, अब आप मेरे भाव को आपने समझ जाया, नह इसलिए तुम्हारे पर कोई पाप नहीं, अगर अपनी खांच रखोंगे, तो खलती है, आगे बूल कमल दर चतर बखानो, कलिंग जाप लाल रंग मानो, देव गनेश तैरो पाथानो, रिद सिद चमर ढुलारा है ये खट चक्रों का हाल है, ये जिसम जो है, ये मन की नकल है, ये आत्मा की नकल है, आप समझे मेरे बापकों को नहीं, इसी तिना से ये सब च्छाया है, ये सब यहां से लेकर ये जह तक सब पर से जावागे स्वाद चकर खट दल बिस्तारो, ब्रह्म सवित्री रूप निहारो, उल्ट नागनी कासिर मारो, तहां शब्द उंकारा है. एक शबत तो जहां उंकारा है, एक शबत जहां उंकारा है, उसकी नकल है ना? अब आप समझें मतले मैं नहीं? जिसम की जागरत, स्वपन और सुष्पती तो आप जानते ही हैं, मन की जागरत, स्वपन और सुष्पती, सैंजल कवल मन की जागरत, सुष्पती मन का स्वपन सुन मन की जागरत ओस्पती तो आप समझें मैं मνी. निज शुरूब जिसको कहते हैं, निज अन्भव जिसको कहते हैं, अपने सेल्फ की कांशिसनेस का, सुप्रमोस कांशिस का नाम है। यही स्वामी जैने लिखा है, जग जागिने तो बहुत अखमूल, सुपना भी है तरसूल, सुश्पति कहा है, कुछ कुछ अराम यह भी नहीं है, ठैल अन्धाम, तब उक कहते हैं, सोच करिया कि भारी कोई का ऐसे शबद हैं, तब सद्गुरान समारी उससे भी आगे गाया, उससे भी आगे बताया, उससे भी पार दिखाया, ऐसे ऐसे शबद आपने बाई में पढ़ है ना, यही ताम ने ताम कर राखा, उसको गुनों बराबर ना वाएंगे हो, आप समझे मैं भार को कर नहीं है, तो इन दर्जों से गुदरने के लिए, जिनोंने घर पहुंचना है, संतों ने खड़ चकरों का साधन बंद कर दिया, मगर खड़ चकर का साधन दुनिया की जिन्दी, हेल्थ के लिए, सिहहत के लिए, जिसम के लिए बहुत जरूरी है, अब आप मेरे भाब को समझें ना, तुमारा श्रीर है, अगर तुम वया जाम नहीं करोगे, किसी तक तुमारा श्रीर सपस्ट नहीं ले सकता, इस वास से इसको ज्यादा तरदी नहीं देते हुए, अपने जिसम को ठीक रखने के लिए, वया याम या हट्शयोग जो कुछ भी आजमी करना चाहता है, वो जरूर करें, आगे पढ़ते जाओ, आगे पड़ते जाओ, ना भी जए ग्सांगा, श्री करें, हां जी, यह उसका अक्स है, अब समझें, यह उसका अक्स है, आगे हिरंग शापता सुमुक गाजा लक्समि सिवाधारा है दौद सिकमल हिर्दे के माही जंग गौर सिव ध्यान लगाई सुहंग सब्द ताँ धुन चाई गन करें जै जै कारा है यहां एक उपर है नहीं समझ में आती है आपके अपके बचारे क्या समझेंगे आप तुके समझदा रहें सिर्या आपको सत्संक्रा रहा हूं शर्मा जी ने कहा था कि मुझे अंतर कहल बता दो मैंने आपको बता दिया कि जब तक आपका इखलाफ छीक नहीं है यह बड़े प्रेमी सत्संगी है जी बहुत है नहीं दिविच्छा है प्रेमी सत्संगी से प्रेम करने वाला प्रेमी सत्संगी नहीं है लोगों को रोटियां ख़़ाने वाला पचास पचास आदमें को सत्संग में रोटि कहाने वाला अन्ञे परमीर संगी किसे कहते हैं जो सत के साथ संग रखता है मेरी उमर कोई गुजर गई सत को छून के- सत यो हमेशा रहता है य। कमी कामदेशनी होता तुम्हारा शीर हमेशा नहीं रह सकता ऐस वास यह सत नहीं है तुम्हारे मन के ख्यारात हमेशा एक जैसे नहीं रह सकते, इस वासे वह सत नहीं है। तुम्हारे अंदर प्रकाश पैदा होता है, वह हमेशा नहीं रहता, इस वासे वह सत नहीं है। तुम्हारे अंदर शब्द पैदा होता है, वो भी 20 गंडे तुम्हारे साथ नहीं जाता है। सत कौन चीज है। वो जो तुम्हारे अंदर शब्द को सुनती है, प्रकाश को देखती है। और मन को अंदर रहती है, मन के अंदर देखती है। और जो जिसम मेलाती हुई, जिसम की साख्षी है, उसका नाम है सत्थ, जो अपने जात में, अपने आप में, अपने आप अपनी जात से प्रेम करता है, उसका नाम सत्थ संगी है, अस्री और सचा सत्थ संगी, सत्थ काउन है, तुमारा अपनी ही जात है, वो चीज सत्थ है, जो तुमारे अंदर में रहती हुई, रूप को देखती है, परकाश को देखती है, शबद को सुनती है, अनशबद को सुनती है, वो और चीज है, शबद और चीज है, परकाश और जो आदमी अपने ही जात में मालक को गुरू को अपने ही जात समझता है, गार नहीं समझता, वो सत्संदी है, मगर वहां तक नहीं पहुंच सकता, इस वास्ते उसको, उस अकाल पुरुष को हम गुरू के रूप में मानते हैं, तो जब तक हम गुरू के रूप में उसको पूर्ण मानते हैं, तो जब तक हम गुरू के रूप को पूर्ण मान रहे हैं, वो पूर्ण है जाके नहीं, इसका कोई सवाल नहीं, उसको जब तुम पूर्ण मानते हो, मन्ने की गट कहीं न जाये, तुम वहां पहुंच जाओगे तुम्हारा गुलु पूरन नहीं भी है। उस्थ भी करता है। अगर तुम्हारा विश्वात उसके उपर अटल है, तुम उसको पूरन मानते हो। तुम पहुंच जाओगे। किस्तिना से? जिस्तिना एक अवरत है। वो खाय बुदमाश है, खाय लडाकी है। जो कुछ भी कर दिया है, मगर जो उसका बच्चा है, वो उसको मा समझता है, जब उसको मा समझेगा, उसके दिल में कोई दूसरा ख्याल नहीं आएगा, नहीं नहीं आएगा, तो वो, चुके उसका यकीन है कि वो और उत मा है, हाला कि मा शायद जुराचार नहीं हो, मा इसलिव माही है उसके दिल का भाव योगा, दूसरा उसी अरध को भेdrum समझता है उसका भाव योगा। यसलिव माही का दिल को भावो योगा, जिसलिव जिसना थे खेल है सरफ आपने एपनोगी है। इस वास्ते बाहर दे गुरु की संगत जो है, उसको पूरा मान देना ही, बादे वक्त ऐसा होता है, गुरु अगर रधूरा भी है, चेले आगर सच्छा पूरा है, उसका ख्याल गुरु को भी पूर्न कर देगा। कुमीर साफ जिम्साले जी, रामानद जी कुमीर साफ लेकर कह रामानद। मैं आपको बतायता हूँ, एक पाराथ चन है, वह मेरे पास आया था वहाँ, वह एक कमीर पंतिस क्रिपन, मक्ष में गया, वहां एक और बड़ी मस्त रहती थी, बड़ी अहनन में रहती थी, उसको मेरा, उनका माताजी, तुसी की नाम जब देऊ? उनका महराज, मैंनु दगोरान नाम देते है, बक्री की तीन टांग, मैं एनु जप रही है, बक्री की तीन टांग, बक्री की तीन टांग, बक्री की तीन टांग, अब बड़ान हूँ है, उसन उस मन से बूचा, उनका मैं की करजा, रोज मन तांग करजी मैं नाम जो, नाम ज जो grateन टॉंक कर से कर से जoga देने उस प्ऐपा को συνौल बेलिया है। यही गुरू गुभेहुस अभी शाप का क्रोड सै वे कॉलेसे दे मी शारें। पहाइबेलिया ना वैकन का हा पहा पहाइबेलिया ही। उसने उनके इन लफ़सें को अजी समझे लिया, पाही बेल या ना देखिया, वक्त ना देखा बेला, उधा की हार गया। जितना खेल है सब तुमारे विश्वास का है, मैं तुमको दोखा नहीं दे रहा। मुझको पूजने से, मुझको सोने से, तोल बेने से, मुझको कपड़े देने से, मुझको मत्था देखने से, तुमारा कल्यान नहीं होगा। यह हमारा सोशलाह है. हमारी सोशाइली सब बता है, अब जहां तो यह सब बता है, आप मता देखते हैं. मैं अमरीका गया जिए अंगेजाना है तो तीमेयान मेरे मूह चुम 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 गढ़ा है सारी अंपना. उनका रवाज यह है, वो इजद इसमिश बात में समझते हैं, कि किशी का मुझ रूमा जाए, इसका मतलब है कि वो इसकी इजद करता है, इस नहीं तो आपकी समझ में आए, मैं आए गया हूना, वहाँ दो हजार कम से कम मुझे गुरू मानते हैं, भर दर और, वो जेरी भी आ जिपनगे छाने कंद आए मेरा मुच में, वहाँ नहीं आवे ताहां यह जनणी आवे ताहां कि मेरा मुच में। अब यह उनका है Скात, हमारे लिए लिए सबता नहीं है, हमारे हिंदो Rabbiों कि यह समझो नहीं है समझगे मेरी बात को कि नहीं, तो जब ये दर्जे पास हो जाते हैं, खड़ चकर, संतों ने खड़ चकरों का निशेत कर लिया, तो वकत को जाय करना है, खड़ चकरों का सादन करने वाला अपने खड़ नहीं जा सकता, क्यूंकि उसके उपर से जो घराफ है जिसम का, ये चलने से यहां से चुरू करों, आजे पटा हो जातना है, बाद से कमल हिर्दे के माई, जंग गार से वध्यान लगाई, सोहंग सब्द ताहां धुन चाही, गन करें जय जय कारा है अब मैंने तुमको मुला कि ये खंचकर में सोहंग है, और हमारे हाँ सोहंग यहां है, वो ये उसकी नकल है, आगे दो दाल कमल कंठ के माई, तेमद बसे अविद्या माई, हर हर ब्रह्मा चमर धुराई, जैश्रंग नाम उचारा है जो जहां सादेन करते हैं, उनको इस किसम के शब सुनाई देते हैं, आगे मैंने नहीं सुनें, क्योंकर मैंने सादेनी जहां से शुरू कि जया, आगे ता पर कंज कमल है भाई, बग बोरा दोई रूप लखाई, निजमन करत थांठ कुराई, सो नेनन चिपवारा है मैंने नहीं सुनें, क्योंकर मैंने सादेनी जहां से शुरू किया, आगे ता पर कंज कमल है भाई, बग बोरा दोई रूप लखाई, निजमन करत थांठ कुराई, सो नेनन चिपवारा है यह जिता है, यहां से हम लोग खुरू करते हैं अब ऐसा वक्त आ रहा है, कि इस मन के चकल की भी सादन करने की कोई दरूरत नहीं सिर्फ उपर दे शुरू करो, क्यों दरूरत नहीं मैंने त्रेवा किया, कि यह जो कुछ भी तुमको यहां से यहां तक नजर आता है, यह क्या है मन का खेर है इस किसम का संसकार तुमारे मन पर पढ़ा हुआ है, उस किसम का संसकार तुमारे अभ्यास के अंतर या स्वपन के अंतर या स्मादेवगत तुम को नजर आएगा तुम हिंदू हो, मुसलमान भी अभ्यास करते हैं, हिंदू भी करते हैं क्या किसी Hindu को अभ्यात करते हुए अंदर में अधरत Muhammad नजर आया है, जा हजरत Ali नजर आया है, क्या किसी Muslimा को करते हुए राम नजर आया है, Krishna नजर आया है, आप समझें मेरी बात को, जिस किसम का प्रकर्टी किसी की बनी हुई है, जिस किसम की उसकी quality and quantity of matter से उसका द्माग बन हुए है, जिस किसम के घ्रहों के अशरात से उसकी पैदाश हुई हुई है, उस उस किसम के संसकार आयोंगे, जो जिनके जन्म लगन में सूरिज है, चंद्रमा है, बदस्पती है, या अच्छे जनान घर में है, वो ज्यादा ब्यास उनके अंदर प्रकाश पैदा होगा, ज तुम्हारे अंदर में जो कुछ भी ब्रेन जिस किरनों की स्यालों और किरनों से तुम्हारा ब्रेन बना हुआ है, वो चीज तुमको मिलेगे, अगर अगर फर्द करो किसी को सारी चीने नहीं मिलती, इसके यह महने नहीं है, वो आगा कमर से नहीं बाइ सकता, शूट है, ज आपने को थे साल डाक्षी मुर्दे चीरने पड़ते हैं, उसने मुर्दे चीने मैनत की, हम बीमार थे हम गए डाक्षी के पास, ना मैनत की, ना कुछ मैनत की, उसने द्वाई बताई तर्की बताई आमरादी हो गए, रेडियो और ट्रंसिस्ट्र इना बनाने मारों ने अब है क्या, आपने ये रखा वगने सामने, अब सुन रहे हो, आपने को मैनत की, कोई दूर्स नहीं मैनत करने की, नहीं समझ में आती हैं, ये तो खात खात जिमाग वाले होते हैं, जो डाक्ष बनने के काबल होते हैं, जो साइज दर्जे पास करने वाले के होते हैं, जो स तो तीस साज पैंकी साज अपनी उमर जारा कर दी, वकर उसने बना कि हमारे सामने रख दिया, और उसने उठा रहे हैं, वो ही फाइदा हम उठा रहे हैं, इस वास्ते, संतों के स्थांग में जो गुरु कहता है उसको मानो, सिर्फ इस मन को कंट्रोल करना है, ताकि तुम्हारे मन में घरत ख्यारात न पैदा हो, तुम्हारी बासना है ठीक हो, तुम्हारे दिल में प्रेम और महबत हो, प्रेम और महबत फकीर चान से नहीं, प्रेम और महबत बाबा सावन सिंह से नहीं, प्रेम और महबत उस मालिक से, तो अगर बाबा सामन से जब फकीर चान से प्रेम करते हो अगर फकीर चान से प्रेम करते रहोगे मस्तराम का पुत्तर है फकीर चान मस्तराम का पुत्तर है जब आगर गुरू बयात का है या आगरे का है या लखनव का है तो तुम आखरी मंदर पर नहीं पहुंच सकते, गुरु को मानुष जानते तेनर कईये अंद, दुख्री होएं संसार में आगे जम का फंद, गुरु किया है देह को सद्गुरु कीना न, कहें कभी ता दास को तीन ता परमा, फिर तुम को गुरु कोई हजमत नी, गुरु की जितनी अजमत है वो बाहरे गुरु की अजमत है, जो तुम को अपने सत्संग में बठाकर तुम बचन कहता है, और तुमारे भर्मों और शंकाओं को दूर करता है, इस वास्ते सबसे पहले सरगन सुरूप जो बाहर का गुरु आ, उसकी इज़त और उसका मान है, तुह कहा मेरी बात को समझ रहा है, यह ना समझ ना मैं बाहरे गुरु की खनन कर रहा हूं, बगार बाहर के गुरु के कोई आदमी कुछ नहीं बन सकता, तुम बच्चा पैरा करती हो, अगर उसके साथ बाते ना करो, उसके साथ प्रेम से बाते ना करो, वो बोलना सीखेगा, तुम बोलना सीखेगा, तुम बोलना ही सकता, तो पहले गुरु तो मा बच्चे की, जब बच्चा पैट में होता है, जो कुछ मा सूचती है, वो संसकार जाता है उसके पैट में, वो संसकार जाता है, और फिर जो शूता है पहली दफा बच्चे को उसका संसकार जाता है, फिर ज वो इनसान के वहमों को दूर करके उसको बाहर मुखी से अंदर मुखी कर देता है। यह स्वामी जी ने कहा, एकांत से पीर से एकांत लाओं मैं। ऐसी बानी हमें याद नहीं, पीर से एकांत लाओं मैं। फिर के क्या मैंनी, मन के अंदर तरह तरह के ज़बात, खेरात, पाप उर्चे रहते हैं, उसे हटा करके एक आंच में यह नहीं, एक कर दो। यह सारा सारा मत्वरी से, आगे। कमलन भेद किया निर्वारा, ये सबरच ना पेंड मझारा, सत संग कर सत गुर सिर्धारा, वह सत्ना मुझारा थैंние वर्च ने एक खर्च चटरों का भीль है, इससे आगे आगे सत्गुरु को सिर्धारन करो, एक गुरु सुरुप है. एक तुम्हारा गुरु सुरूप है, ये तुम्हारा महासुन तक जाएगा, यह सद्गुरु सुरूप जो तुम अपने गुरु को लूप त्यान करते हो यह तुमको महासुन तक पजाएगा। आगे सद्गुरु है, महासुन से आगे वो प्रकाश और शबद और अनभवर ज्ञान है। यही बाबा सामन सिंह कहा करते थे। दस द्वाले लिंगो, तर अगे सद्गुरु खुरुता है। दुनिया ने यह सम्झे है। तर तस द्वाले ने अगे बाबा सामन सिंह दैड़ी वरा ज़पगडी वरा खुरुता है। यह घलत है। क्यों कहता हुआ घलत है। एक रामदास है, मैं से संक्रारा था उश्यार पर, दरवना हुआ, वहां से आया, दरवना मेरे पास आया, जाकि जब की पाली मेरे पाउं पर होने लगा। मैंने उसको अश्रा दिया, मैंने क्या बात है। उनके बाबाजी किसे महात्मा को नाम लिया थी, अच्छे मेने हुए, मैं अपने अंतर गया, एक तराब पर रहाया। पानी का। उझे उटे चंद समुदा थी, बदखा रग दिया थान। मैं उसके फिर्दा थी, एक महात्मा मिलिया, उसने किया अगे जाना है ति मेरे को राजा। मैं अच्छे महात्मा रबदा भीना। आगे गया, बयास गया, फ्रैंजवा गया, ओ आदी मैं नदर नहीं आया। कि मैं कहिया सहसंगे और पुछे आओ कहने पए अच्छे में अच्छे में की गया। आज किसे तवर्दा ना लिया, तुसी बैठे साओ, तुसी साओ जिना मैंनू आखिया। अब मैं अपनी आत्मा से ब्रह्मी का जाया हूँ। आगे लगे गरवाई लूँ, चार दिन दी जिन्दी रवासे का न चूट भूला। मैं नहीं पता नहीं हो है का न नहीं गया। नहीं मनू पता। कि उनको जिस वक्त अब्याद करते हैं कि उनको जिस वक्त अब्याद करते हैं। असलिए सुन क्या है। जहां मन संकरप नहीं करता। आप समझें नहीं, जब मन अमन हो जाता है, वह अंधेरा हो जाता है। मन चितपु धंकार फंक्षन हैं करते। तो यहां तक हरे का आद्मी पहुंच नहीं सकता। तो कि हमारे मन के अंदर लारच है, आस है। इस वास से हम लोग अपने गुरू से बातें करते रहते हैं अंतर में, वो बाते होती हैं जो उनका जवाब मिलता है, ये बाहरा गुरू नहीं देता, जिस किसम का तुम्हारे सबकांशन माइन में तुम्हारे ख्याल है, विचार है तुम्हारा, वो तुम्हारे अंदर फुल संगी है निए गनेश नाम एक संगी है, मत पर देता है, मैं उस रिता जान दे नहीं, कि लिए बाबाजी मैं खिर्ची देओ पर रातु चुक्स देर करना वासी उमतान पर आई हुझी है, सुरी टार बजे बयात करना बठा, बड़ा भारा को पांचे मील चावरा सब एक चन इनन देगता नेकल रहाना से сам मेरे तो सी आई पिके सबीका ठॉक्स भी दार करना देगता नें है, मने माया थे नकिता, GO käरा。 उसे मन नुआया, कहाने कि ठहर आजी तहरा वक्त नहीं आया, उसे मन रहिए, हुन दिखो सुधार जी, मैं तुसी मन दस हो, कि क्या मैं अपनी आत्मा को पुछंद हाक रहा कि भी तुछंग गया सी, मैं तो जान दा नहीं। इना तजर्बह न मैं दस्या कि संदर कमल तो रगा कि मान सुन तक इतने दर्जे हैं, ये सिर्फ तुमारे अपने मन के हैं। संदर कमल में चिकुटी वाद, अनेक वाद है, तुमारे मन से अनेक किसम के खैरात उखते रहते हैं। इसलिए सिमन किया करो अजप्पा जाप, अजप्पा जाप से मन बहुते वचार चरने करने बंद कर देगा। फिर ज्ञान कीता करो, मन संकरपने करेगा। फिर प्रकाश मु देखो, फिर त्वरा मन जिसम भुल जाओगे। मैं नहीं भुल सकदा। मैं नहीं भुल सकता, मैं रुदर दना जाता है, और हुरे ही खिठिया, तु मैं वकीर बनाता, किभाए बसहरा को निए, मेरे यह नूठ से मेरे य॥ नूठ से अनूठ से अभी दुनियादे, जबसे मुझे बता रगा है, तो मैं किसी के अंते नहीं जाता, अब मैं मन को छोड़ जाता हूं। अब में भाव को समझाना, अब मुझे मन तंग नहीं करता है, सुभाए सुपने के। सची बात आपको बहुतु है। ले गाड़ी तार, मां, प्यो, मोटी पुच्व कजी कजी प्रा, एक चीजा मैं जूर रहा हूं। मगर मंदर, तुसी लोग, सुभ्संगी कजी नहीं है। या सुपने के अभ्यास करदा हूना, या सुपने क्यूं। जितना कम मैं कीता सी, अपनी जात्ती पेड़, खेदवाण कीता सी। ये मेरा कम है, मेरा जात्ती नहीं है। मैं मैंने उसेना कोई तहलक नही है। इस्वाई है कोई संकर्म मेरे ते नहीं। तो अभ्यास ओ कर सकता है जिसको जो दुनिया में ऐसे रहता है जैसे जल्मे कमल नरालम मुलगाबी निशानियें सुनुत शबद पवसागर तर्ये नान कर नाम बखानियें। यह चीज उसके हिसे में आती है। हर एक आजमी इसको हिसे में हिसे में कर सकता है। अगर ससंग को अच्छा मिल जाए तो सव बर्ष की इबादत से ठाई करी का ससंग बेतर है। मैं अपने नियत से वो ससंग देता हूं जो सव बर्ष की इबादत से ठाई करी का ससंग हो। मगर आप लोग मेरे ससंग को समझ नहीं सकती। अगर समझ में जाओ, तो आप अमल नहीं कर सकती, तूँकि आपका वक्त नहीं है, ये नामदान जो है, ये सिर्फ हर एक श्रक्स को नहीं मिलना है, अलबे पे तो सारन पुड़ाई जान दिया है, ये तो पजास पजूजा सार के बाद अभयास करना चाहिए जोर से, पहले ल को तुम समाल सकते हो, खुद राओ जो अवराद आज करकी पैदा हो रही है, ये कभी फाइदा मन नहीं होती, ये मैं आपको बता जेता हूँ, आप समझे, क्या वक्त क्या हो गया, ये बताओ, तू मैं सवा कंदे तौनु बहुत कुसकर चलिया, मालिक माने तौफिक दे, कि इका रहीं वा रहा बाकी कसी भी तो हाना कर जा या पताओ, जीतिही थी बात समझेक जाएए, तुन्ही करो, कि ये थियों, मेरे बच्यों, मेरी माओं, मेरी बहन भूएं, में अच्छी संतान पय्दा करो, आप समझेंझाएं है, जीवन वश-वुकार के लिए नहीं है, सबसे मैं गया अमरीका में, वहां मैंने यही कहा, कि तुम में शांती है, तुम सक्स ही हो जयादा। यह मेरी अपनी तरभा है ना। शाहद मा खरत हुआ। मेरे पास कई नौजवान होंगे। कोई काना बाबा जी ए शांता, कोई काना ना बहुत करीफ है, कोई काना में जानना की तकरीफ है। सब इसमेर नौजवान बते जोड़े हो देने, यह रहने अपना ब्रह्म चर्ज़ खुए है। इन्सान अपने मान से को शीजिक ब्रहम चर्जज को ठीक रखे। और कम से कम छोटी उमर में बिलकुल शादी नहीं होनी जाए। मगर एक कि छोटी उमर में शादी तुम ना करो वो जून शादी किराता रहता है तो फिर क्या फादा। इससे बेते रहत कि शादी हो जाए। इसवाज से सबसे पहले अपने इखराक को ठीक करो। बाकी यह है कि जब दस्वान दुआ लग जाए फिर आगे है परकाश और शब्द। परकाश में रहते हुए परकाश को देखो। कि गुरु के चरन परकाश है और गुरू का रूप शब्द. है यहार राय साहब राय साहर राय साहर राय साहब ने अपनी बाानी में दिखा। गुरु काुंट। सतुलु इसु छबद श रूपी राय national चुट पनी पहानी में दिखा। कि जीव को उसकी हालात के मताबिक हादात करके प्रकाश और सबत तक पुटा दे। यह न समय नहीं मैं बाहर के गुरु की दूटी नहीं समझता। बाहर के गुरु की दूटी नहीं रेडियेशन काम करती है। Human body is a radio station. इंसान के जिसम के अंतर से radiation जाती है। एक खागिएप्षू से बता ही। जिसना जायेगा उथ आफदा जान वोगänder होगे। इससे लिए जातना बेमारी होगएं जात काम के पंद्रे पंद्रे लाकी में कौरणी देंगें। तंहीं समिघे यह मैंद। इसे तना ही इन्सान है, जिस किसम के उस केश लागा, अगर मैं इस खातर गुरवाई करना, तो मेरा मानुदा मंदर बच जाया, जब मेरी मैं को धन लगा, तो मेरी संगज को तुन रभेगा कि, कि लोगे मेरी संगज को तुन रभेगा कि, कि लोगे मेरी संगज को तुन रभ इसन तो में हो सकिया, तरहाना क्याना, कि नासी, नब्रे कान्या, बान्या में जरूरा किसे बेर गुरूरा जाना, मैं किसे किर जाना, केलाiyet मैं तब मा ma, का ए घान-टी, एक जसलिए मैं अपोस आजा जान आजा जान दिया जिए। कि डूस आ आजान आजा, मैं आज मैं नहीं मुखर दया, तो अजो मैं नहीं दो की अगले संगा किया। तो मैं आजी बतेरा कुछ आनू किया, बहुत कुछ किया, एक, अभिहास करने लग देओ, कल, बार, रिष्टा, सब कुछ छड़ देओ, भूल जाओ, अगर ओ ख्यार आउन देन तो आनू, इसा मतलब है कि तो आदे वेच प्रेम नहीं है, अगर ऐसे वे दे तो आदा चीफ म आदे देओ सामने ख्रोली कुछ सोच चके और हो नू, तो आदे अजी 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 शोच चोगा न, यह की कहन दा, तो जे अजी गुरू नो अपने अंदर समझ नहीं, तो जे अंदर जाना तो आना मन दाउना तो मतलब है, सारे मन देविकाए, गुरू जी कोई इदत नही कोई कुछी अपाव नहीं है, अजी बे अदर भाँ, अदमना अभ्याद करो, पामा अदर घंडा करो, जिनना ते समझो एक जगा अपनी बना लो, एक जगा, शुरू शुरू, सुरू शुरू, सुवेर दे वकत उत्थे सवाय अभ्याद से होर कुछ नी करना, कोई काम गर एक जगा यहाद लुरू, एक जगा करना, कि अखने लुरू, व्याद लुरू, पाइंदा राकिवाद करना, ते समझे में बना वकत बाट होगा, मैं ओ, जगदी इस्टानी आया आची? अए अए, स्टेशन देटो तेटोन आयाटे आचीए, एहा एए? अए? वो लंडन चुछूर आयो है। तुम नने को उत्व पहुन जा है उचिसन तो करेगा। तुम झाके लेः। करेगा। मुझे जाकर ले या है। तो मैं आज तुनु बहुत कुछ कहतेता है। हो सगधा दोस्तों, तुसी मेरी पहना हो, प्राह हो, बच्चे हो। मैंनु शायद जो कुस मैं सम्झे हो वे, सारा हरत हो वे। मैं कन्यानु तोबा करना हम, मैंनु कोई दावा नहीं, मैं प्राह की ताशी अपना अन प्राह जाँगा। धाता द्याल ने क्या सी तालीम बदल जाए। बाबा सामनी तेने क्या सी नर्भय हो कि कम कर या फकीर चंद मैं तेरी पुष्टे पना रहांगा। अगर फश्करों मैं खरता हम जो कुछ मैं समझे, अगर मैं खरता हम, जो जो होने फिंद अपने मेरे खियेया खार ऑस गया गवात्र संसे सिंगाने मेरे ते जो मन में नाकाम जता है तो मैंनो अपनी जाती हरासा है को जो है निया तो मैंनो अपनी जाती गर्ज है मैं बहुंस archive ख contemporarysti मैं जम्यवार नहीं है, हस्पतार ताँ खुले महराण, तो कि गवर्मेंट था कानून है, जितना पैसा हुंदा साइसी परसन उससे साल खर्द करना पूंदा है, तो गवर्मेंट रहा जानी है, इस वासे मजबूरन हो कि कुछ राउनगवास से भी, कुछ लोकाने परेवास स जिए चार पैसे ज्यादा आए में हस्पतार खोलिया है, तो में फकीजन फशया है माया जाल बेचा, तो हम सची करका नहीं है, छूट की है, मगर माया जी परवाह नहीं करता, ना, तुसी आयो, माया जम्यवारिन महसूस करना, गाताओ मैंनु पदा नहीं घट कीता रा ठी महस्तर नहीं करती, अजिए माय जाओ मिस्तर शार्च इंक भालोगो, करना, वेस्तर शार्च सात्या, पने पनाु गुर भाति ने पूश जिर